हालांकि इनके विरोधी जो हैं वो ये कहते हैं कि भाई ये तो आम चुनाव नहीं ना था, ये तो सरकारी चुनाव था। आप लोगों को लेकर के और तीस हजार के आसपास वोटों से हराने की बात कही जा रही थी सुरेंद्र यादव के द्वारा, वो कहीं आप लोगों को हर्ट तो नहीं कर गया कि आप लोग एकदम एग्रेसिव हो गए?
माने विकास के जो विधायक के प्रयास से जो विकास होता है उससे एकदम अछूता था।
जी।
और वहाँ का देखने को मिला जो स्थिति परिस्थिति वहाँ बना कि जनता में खुद ये था कि नहीं इस बार हम लोग बदलाव करेंगे।
जी।
नोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं और आपके सामने लेकर के हॉट टॉक उपस्थित हैं। ये हॉट टॉक इसलिए ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जा रहा है क्योंकि अभी जब हम बैठे हैं इसके 24 घंटे पहले रिजल्ट आया है दो राज्यों के और तेरह राज्यों के उपचुनाव के, जिसमें Bihar भी शामिल है। राजेश जी हमारे साथ हैं। राजेश जी लगातार इस चुनाव को लेकर के इनसे समीक्षा हम करते रहे हैं। अलग-अलग जो विधानसभा क्षेत्र थे Bihar के या फिर झारखंड में भी जहाँ-जहाँ चुनाव लड़ रही थी Bihar की एनडीए टीम, उसको लेकर के भी हमने चर्चा किया था। पिछले 24 घंटे से बहुत ज़्यादा व्यस्त थे, मिठाई खा रहे थे, खुशी से नींद नहीं लग रही थी, तो उन सबको लेकर के हमने बुलाया है कि थोड़ी देर तो आप Bharat Live को समय दीजिए। बुलाए हैं और बुलाए हैं तो सवाल भी आप जानते ही होंगे कि आपके सब बहुत सारे सवाल थे जिसका जवाब चाहिए था। इन्होंने दावा किया था और दावे के लिए तो इनको धन्यवाद जरूर दिया जाएगा, क्योंकि हमारी टीम ने भी जो सर्वे किया था, मेरे सिवाय जो हमारी टीम ने सर्वे किया था, उस सर्वे में एक बात साफ नजर आ रहा था कि दो दो का आंकड़ा हमें नजर आ रहा था। हालांकि एनडीए गठबंधन को बढ़त प्राप्त हो रही थी, लेकिन माने क्लीन स्वीप कर जाएगा ये किसी को अंदाजा नहीं था। ये लेकिन दावा कर रहे थे। हालांकि दावे तो हमेशा करते, करते हैं कि हम सभी सीटों पे जीत रहे हैं, लेकिन इस बार का दावा इनका बहुत ही पुख्ता रहा। हालांकि इनके विरोधी जो हैं वो ये कहते हैं कि भाई ये तो आम चुनाव नहीं ना था, ये तो सरकारी चुनाव था। जब भी उपचुनाव होते हैं तो सरकार का इन्फ्लुएंस ज़्यादा होता है। हमने भी इनसे पूछा था कि कहीं तंत्र उंत्र का यूज नहीं ना कीजिएगा आप लोग। खैर चुनाव हो गया, किसी ने किसी तरह का कोई आरोप नहीं लगाया है, सबने स्वीकार किया है कि हम बहुत फेयर एंड फ्रेश चुनाव हुआ है। नीतीश जी को भी बधाई, फेयर एंड फ्रेश चुनाव हुआ है। चुनाव आयोग को बधाई और साथ साथ जितने लोगों ने चुनाव लड़ा है उनको भी बधाई। और सबसे ज्यादा बधाई अगर किसी को चाहिए तो लोकतंत्र की सबसे बड़ी ताकत जनता को, क्योंकि उन्होंने उपचुनाव में भी बहुत बेहतरीन ढंग से वोट किया है और 50% से अधिक वोट करने का मतलब होता है उपचुनाव में कि जनता जागरूक है। ये सारा वो लब्बो लुआब था जो इस चुनाव में आपको देखने को मिला है। अब कुछ तीखे सवाल से शुरुआत होगी और इसके साथ साथ जो इनके दावे थे वो आखिर क्यों थे, ये भी पूछेंगे हम। राजेश जी, सबसे पहले तो जीत की आप लोगों को बहुत बहुत बधाई और खास करके आपको बहुत बहुत बधाई।
अरे ये पूरे जो चार विधानसभा था उनके जनता को बधाई कि उन्होंने लोकतंत्र में विश्वास करते हुए और एक सुशासन में सरकार विश्वास किया, इसके लिए वहाँ की जनता को बधाई है। खासकर आप लोगों को भी बधाई है, मीडिया को, कि आप लोग लगातार जो है उस पर कवरेज की है।
राजेश जी, चुनाव के पहले जब अब चुनाव प्रचार समाप्त हो गया था, आप पटना लौटे थे, तब हमने आपसे एक इंटरव्यू किया था जिसमें हमने साक्षात्कार में आपसे पूछा था कि आखिर किस आधार पर आप ये बता रहे हैं कि हम वहाँ लीड कर रहे हैं। हालांकि आपने और भी जगहों की बात कही थी, लेकिन उस सीट पर पार्टिकुलर जो बेलागंज की बात कर रहे हैं जहां आपकी पार्टी लड़ रही थी चुनाव, तो इसको लेकर के कहीं ना कहीं आपके मन में तो पूरा क्लियर था कि नहीं आप चुनाव जीत रहे हैं, तो आखिर उसके आधार क्या थे, बेस क्या थे? तब भी हमने आपसे पूछा था, लेकिन आज जब जीत गए हैं तो आपको कहने में भी उज्र नहीं होगा कि क्या आप लोगों ने तंत्र का प्रयोग किया या फिर जनता कनेक्ट हुई या फिर जो आप लोगों को लेकर के और तीस हजार के आसपास वोटों से हराने की बात कही जा रही थी सुरेंद्र यादव के द्वारा, वो कहीं आप लोगों को हर्ट तो नहीं कर गया कि आप लोग एकदम एग्रेसिव हो गए?
देखिए, हकीकत ये है कि बाबा जिस तरह से बेलागंज विगत चौंतीस वर्षों से जो माने विकास के जो विधायक के प्रयास से जो विकास होता है उससे एकदम अछूता था और वहाँ का देखने को मिला
जी। जी।
जो स्थिति परिस्थिति वहाँ बना कि जनता में खुद ये था कि नहीं इस बार हम लोग बदलाव करेंगे।
जी।
और खासकर जब सुरेंद्र यादव जी के जो लड़के को अपने घोषणा किए सुरेंद्र यादव जी के वहाँ पर, तो उस पर और ज़्यादा लोगों को ये तीव्र प्रतिक्रिया हुआ। और हम लोग का जो कैंडिडेट थी वो कैंडिडेट जनता के बीच में, बेलागंज की जनता के बीच में सुख दुख में हमेशा भागीदार रही हैं।
जी।
उसको लेकर के और एक माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का जो कार्य है सभी जाति सभी धर्मों को लेकर के चलने का और समतामूलक समाज का स्थापना का लेकर के, उससे लोग प्रभावित होकर के वोट दिए। कोई इसमें डर भय नहीं, कहीं ये फेयर चुनाव हुआ और कहीं कोई लालच व प्रलोभन जो जिस तरह से राजद का जो संस्कृति रहा वो अपनी ओर से वो कोशिश किए, लेकिन जनता ने उनको नकार दिया।
जी।
वो एहसास सुरेंद्र यादव जी को पहले ही हो गया था कि हम हारेंगे।
जी।
और लोग कहता था कि नहीं जीत गए तो कोई पाँच हजार, कोई सात हजार, कोई दस हजार, लेकिन हमको ये जो लगता था कि बीस से पच्चीस के बीच में जो है, जो हम जितना वहाँ रहे थे या ऑब्जर्व किए थे उसके अनुसार से हमको ये आंकड़ा था कि इस बीच में आएगी, और हकीकत ये हुआ कि इस बीच में आया।
जी। जी, जी। जी, जी। ये सारी बातें तो हुई, आपने बहुत सारी बातें कही, उसमें आपने सुरेंद्र यादव का जिक्र भी किया कि वो काफ़ी एग्रेसिव थे। आपके भी जो कैंडिडेट हैं उनके पुत्र के जो ऑडियो हैं वो वायरल हुए थे,
देखिए, वो ऑडियो जो वायरल हुए थे वो फेक ऑडियो थे और उसका जो है जांच हुआ, सब कुछ वो फेक ऑडियो किया गया था।
जी।
विपक्ष द्वारा जिस तरह से आप चुनाव के पूर्व संध्या पर एक दो दिन पहले जो खेल होता है, तो वो खेल विपक्ष पूरा खेला, लेकिन जनता समझ रही थी क्योंकि ये हर बार का खेला था, हर चुनाव में ये खेला खेला जाता था विपक्ष द्वारा, राजद द्वारा, उसको नकार करके और इस बार वो भ्रम तोड़ा जो पहले लोग पड़ जाते थे उस चक्कर में, तो ये जाने की थी हर बार का ये खेल है, लेकिन काठ का हाड़ी बार बार कितना बार चढ़ेगा, तो इस बार जो है वो उतर गया।
जी। जी। राजेश जी राजेश जी, आप चीज़ों को, तथ्यों को बहुत बारीकी से रखते हैं और बड़ा सटीक आप बोलते भी हैं। इस जीत का श्रेय किसको, नीतीश कुमार को, एनडीए गठबंधन को या फिर प्रशांत किशोर को?
ये निश्चित रूप से ये जीत माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का जीत है और माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का जीत है क्योंकि वो एनडीए का Bihar के प्रमुख हैं, तो ये जीत उनका है, उनके कार्य प्रणाली का है, उनके सुशासन का है, उनके न्यायतंत्र का है और वही एक आधार है।
जी। जी।
रह गई बात है कि आप प्रशांत किशोर, तो प्रशांत किशोर कहीं कोई मायने नहीं रखते हैं बाबा।
जी। जी।
जो अमजद जी, जैसे एक बार आप ही यहीं पर इंटरव्यू हो रहा था तो बोले कि अमजद जी तो आप ही के पार्टी से तो दो दो बार लड़े थे, तो वो लड़े थे, उनका जो अपना वोट आधार था, जो हमेशा जिस समाज में वो दिन रात रहते थे, ये उनके वोट बैंक था।
जी, जी, जी। जी, जी। जी। जी, सत्तर सत्तर हजार मुस्लिमों का वहाँ वोट है, लगभग सत्तर हजार वोट, वोट है, उसमें से पैंतीस हजार लोगों ने वोट किया, ठीक है, फिफ्टी परसेंट वोट पड़ा है, हम पैंतीस हजार मान के चलते हैं, पैंतीस हजार लोगों ने वोट किया, जिसमें से सत्रह हजार वोट वो काट के ले गए हैं।
और निच जी जी। हम्म हम्म। हम्म।
हम मानते हैं कि उनको मुस्लिम का ही वोट आया होगा खाली, चलिए उसके आधार पर हम मानते हैं सत्रह हजार काट लिया, और उतना ही वोट जो घटा है आरजेडी का, आप जीत तो उसी पर रहे हैं, तो फिर आप प्रशांत किशोर को कैसे नहीं आप बधाई दीजिएगा?
हम्म हम्म। हम तो जीते नहीं, बधाई हम उनको नहीं, प्रशांत किशोर की इसमें कहाँ मायने रखते हैं।
उनको बधाई दीजिए ना आप लोग।
अमजद किसी भी हालत में वो लड़ेंगे, ये पहले अमजद दावा कर दिए थे, और जब प्रशांत किशोर ने दूसरा एक जो पहले प्रत्याशी घोषणा किए थे, वो जब ये घोषणा किए कि नहीं हम भी लड़ेंगे, तो मजबूरन में उनको बैठा करके इनको घोषणा करना पड़ा था।
जी। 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 जी, जी, जी।
नहीं तो प्रशांत किशोर का हजारों वोट अगर आ जाता तो ये बहुत बड़ा मायने था।
नहीं, उस वो वो सारी बात देखिए राजेश जी, आप चूंकि ग्राउंड पर थे, ये सारी बातें अपनी जगह पर है। अब तो चुनाव समाप्त हो गया है, प्रशांत किशोर को आप नकार नहीं न सकते हैं, उनकी आइडेंटिटी को आकर नकार नहीं न सकते हैं।
वो इसीलिए हम बता रहे हैं। एक ए, ए, एकदम हम न हम तो नकारते हैं।
क्यों नकारते हैं आप?
इस इसलिए क्योंकि नहीं कोई वो कैंडिडेट के बाबा, ये लोकतंत्र है।
त्रिकोणीय मुकाबला कर दिया उन्होंने। जी।
आप ये बताइए, यही लोकतंत्र में जो आप पूर्णिया का लोकसभा के चुनाव में निर्दलीय जीते न कैंडिडेट, नहीं, नहीं,
एक महीने की पार्टी, ए, नहीं, नहीं, एक महीने की पार्टी दस प्रतिशत वोट लेकर के आते हैं और आप उनको नकार दीजिएगा,
कैसे बाबा आप दस परसेंट का दस परसेंट अगर आप आप ये बताइए दो सिर्फ़ विधानसभा में हुआ, जिसको दोनों कैंडिडेट को आप शुरू से जब आप, आप बाइट ले रहे थे तो शुरू से हम करते कि दोनों कैंडिडेट दमदार कैंडिडेट है।
कैसे नहीं दस परसेंट है? जी। जी।
वो वहाँ प्रशांत किशोर का, तब अगर ऐसा है तो पाँच हज़ार आप रामगढ़ में क्यों नहीं जा रहे हैं, जहाँ प्रशांत किशोर का गढ़ है, वहाँ घर है उनका, वो जिस भाषा में पूरे घूम घूम के भाषण देते हैं वहाँ उस भाषा में वो भाषण दे रहे थे, वो तरारी और, और अब वो आपका जो है ये रामगढ़, वहाँ उनका कैंडिडेट का क्या स्थिति हुआ, वहाँ चौथा पोजीशन पर चल गया।
जी। वहां भी वहां भी तो 2020 में आप लोगों की तो स्थिति तीसरे पोजीशन में चले गए थे।
तीसरे देखिए 2000 2020 के तीसरे पोजीशन में जो त्रिकोणात्मक लड़ाई था, इस बार वैसा नहीं था।
ये देखिए, ये तो ये तो होता है। जी। कैसे त्रिकोणात्मक लड़ाई नहीं था? इस बार भी तो त्रिकोणात्मक लड़ाई था।
कितना का अंतर रहा है आप देखते चलिए। वह बीएसपी और बीजेपी या बीजेपी से राजद का कैंडिडेट के बीच में देख लीजिए और राजद से जन सुराज का कैंडिडेट का देख लीजिए।
वहां तो कहा वहां वहां तो कहा जा रहा है कि जो भारतीय जनता पार्टी जिन दो सीटों पे तरारी और रामगढ़ में लड़ रही थी, भारतीय जनता पार्टी ने व्यक्तिगत रूप से भी बहुत सारा कैंप किया था और जो कमियां रह गई थी जो पिछले चुनाव में, लोकसभा के चुनाव में 2024 के, उस चुनाव में जो कमियां थी उसे पूरा करने के लिए उन्होंने जातीय समीकरण बैठाने का शुरू किया। जहां तक मेरी जानकारी है, मैं स्पॉट पे भी गया था, मैंने देखा कि हरी सहनी को वहां कैंप कराया जा रहा है। वहां 30 से पैंतीस हजार के आसपास जो निषाद समाज के, मलाह समाज के लोग हैं, वो लोग आपके साथ नहीं थे। इस बार उन लोगों का सेवेंटी एटी परसेंट जो वोट है वो आपके पक्ष में आया। जीत हार का आंकड़ा वहां कम हुआ करता था, इस बार जीत हार का आंकड़ा बढ़ा है।
बाबा, ये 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 नहीं नहीं बाबा, ये तो हर कोई हर जो वहाँ वहाँ का जो लोकल नेता होते हैं वो डिमांड हाई कमान को भेजते हैं, ये ये लीडर को भेजिए।
जी।
अब ओसामा का डिमांड हुआ राजद से, ओसामा का जब डिमांड हुआ तो आनंद फानंद में जो एमएलसी और क्या क्या का प्रलोभन दे करके शामिल कराया गया।
जी। जी। जी।
जो कुछ दिन पहले, चार महीने पहले लोकसभा में, वही सिवान के लोकसभा में ओसामा के माँ लड़ रही थी, तो उस समय ये अपना कैंडिडेट दिए, राजद कैंडिडेट वहां दिया, चौधरी जी को लड़ाया और उसके बाद जब समय हुआ डिमांड हुआ तो शामिल करा करके तुरंत भेजा गया, शामिल करा के भेजा गया।
जी जी। जी जी। जी। राजेश,
ये ये समीकरण है बाबा। लेकिन हकीकत ये है कि प्रशांत किशोर का इस बार का जो स्थिति है वो लाख दावा जो करे, लेकिन उनका जो है पूरा पैकअप वाला स्थिति है, कहीं कोई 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 मैटर नहीं है
उन्होंने स्वीकार किया है, प्रशांत किशोर ने कल मीडिया के सामने ये स्वीकार किया है कि हम इस बात, इस चारों सीटों पे जो चुनाव लड़े, हमने हिम्मत किया, हम हार मानते हैं, हम स्वीकार करते हैं कि हमने हमने बहुत अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। लेकिन आप भी इस बात को बता रहे हैं कि ओसामा को बुलाने की जरूरत बेलागंज में पड़ी, क्यों? आखिर मुस्लिम वोटरों को रोकने के लिए ही ना। तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं प्रशांत किशोर ने वो वोट काटा है जिसका फायदा आपको मिला है।
एकदम। वो काट हम काट देखिए, हम स्वीकार इसलिए
आप लोग स्वीकार क्यों नहीं करते हैं? देखिए आंकड़े आंकड़े सब आपके सामने हैं, ये पता चल जाएगा कि कितना वोट उन्होंने काटा, किस जाति का काटा, किस समाज का काटा।
आ, आप आप एकदम स्वीकार किए हम कर रहे हैं कि वो कभी भी वो प्रशांत किशोर बेलागंज में कोई इफ़ेक्ट हमको अमजद से लड़ाई था, हमको प्रशांत किया, ये ठीक है कि उनका लेवल लगा हुआ था, लेकिन लेकिन ये वो अमजद का है।
जी। चलिए, ये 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 आप स्वीकार करते हैं, आप ये स्वीकार आप ये स्वीकार करते हैं कि अमजद के आने से असर पड़ा है वहां के चुनाव में, और आप लोगों की जीत हार में जो आंकड़ा बढ़ा है वो एक फैक्टर बनता है।
अब जैसे जो डॉक्टर साहब है,
वहीं इमामगंज की बात करें, इमामगंज में भी वहां भी स्थिति जो है सामने नजर आ रही है, वहां भी जीत हार का आंकड़ा जो है आपने देखा कि बहुत टक्कर की लड़ाई हुई, माझी बनाम माझी की लड़ाई में अगर पासवान वोट नहीं काटते तो वहां भी स्थिति आप लोगों की खराब होने वाली थी।
बाबा पासवान वोट वो उनका अपना काट रहे थे, अगर वो नहीं आ जाइए बताइए, अगर अमजद जो अगर जो ये जनसुराज से नहीं लड़ते, जनसुराज अपना कैंडिडेट घोषणा कर दिया था, अमजद अगर लड़ते तो उस स्थिति में क्या होता,
जी। जी। निश्चित रूप से मुसलमानों का वोट जो जाना था वो तो बढ़ता ही।
बढ़ता, तब उस समय जनसुराज का क्या होता?
जनसुराज ने दोनों ही उम्मीदवार का नाम लिया था, घोषणा घोषणा किया था, लेकिन घोषणा करने के साथ साथ उन्होंने कहा था कि अमजद ने ही कहा है, लेकिन बाद में फिर जो उन, जो जो पहले कैंडिडेट थे उन्होंने खुद ही अपना नाम वापस लिया।
घोषणा किए थे अगला बाबा, उसके बाद ये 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 बाबा बाबा ये खुद नहीं, ये इसके पीछे बहुत बड़ा कहानी हुआ, बहुत सब कुछ किए।
जी जी।
उसके बाद जब हुआ कि नहीं ये तो और भी स्थिति खराब हुआ, तो अमजद का नाम लेकर के ये किया गया। और अमजद को वहां पर जो काम कर रहे थे उसके अनुसार से उनको मिल रहा था वहां के जो जिस फील्ड में कर रहे थे। लेकिन हम लोग का जो वोट था, हम लोग का जो कार्य था, वो कार्य के आधार पर हम लोग का जो वोटर थे वो वोटर हम लोगों से जुड़े, ठीक है।
जी। चौंतीस साल से नहीं था, इस बार कार्य आप लोग का बढ़िया हुआ।
बड़ा इस बार हम
उन्नीस साल से नीतीश कुमार थे तो इस बार कार्य बढ़िया हो गया।
इस बार हम लोग समझाने में सफल हुए।
तो यही बात कहिए ना कि अब तक
इस बार का जो स्थिति है, जो तिलिस्म नहीं, अगर वैसा रहता तो बाबा समझाने और बुझाने का क्या तरारी में अब नहीं कैंप कर रहे थे, प्रशांत किशोर तो हम कैंप नहीं कर रहे थे या वहां कैंप नहीं कर रहे थे।
जी। नहीं, तरारी में तो वो पहले ही से हार मान चुके थे, तराई में तो सरेंडर उन्होंने पहले कर दिया था,
अब अब हार, अरे बाबा मैंने वो जहाँ हार जा रहे हैं वो सिलेंडर कर दे रहे हैं, आज जहाँ का कैंडिडेट मजबूत है वहां आप कहाँ हैं? अरे आप तो ऐसा स्थिति था कि आप सोचिए कि प्रशांत किशोर का क्या स्थिति था। प्रशांत किशोर के पार्टी में सबसे बड़ा मुस्लिम चेहरा कौन था?
उन लोगों को तो जगह ही नहीं मिला,
नहीं, वही बात कर रहे हैं जो आप बेगूसराय के पूर्व सांसद को लड़ाया गया, आप बताइए उनके बाद किसी का पक्ष मुरारजी हसन का कहीं घुमाया गया, कहीं घुमाया गया, नहीं घुमाया गया।
उ, उ, उ जगह ही नहीं मिला। मुनाजिर हसन की बात आप कर रहे हैं जी।
इसके और लोग जो भी शामिल हुए थे कहीं किसी के पेश नहीं था।
ये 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 तो प्रशांत किशोर की स्ट्रेटजी का हिस्सा है।
तो अरे वो स्ट्रेटजी की कोई कहीं, अरे बाबा वो यही दो अक्टूबर को क्या बोले थे वहां से कि पच्चीस में इन लोगों को नहीं हम लोग चलन देंगे, चौबीस में निपटा दें, तो निपट गए।
2015 में आप लोग को ऐसे ही ना जीताए थे जी, 2015 में जीताए थे ना आप लोगों को जी।
दूसरे को निपटाते निपटाते आज प्रशांत किशोर निपट गए ना।
चलिए, एगो हमारे यहाँ भोजपुरी में बड़ा बढ़िया कहावत है कि बिकल बैल के दांत ना गिनाला।
अब ऐसी स्थिति में आप एक चीज हमको बताइए कि चलिए आप चारों सीट जीत गए, बहुत खुशी की बात है, आपने ये भी स्वीकार कर लिया कि नीतीश कुमार का ये जीत का श्रेय उनको जाता है। इस जीत के बाद आप लोगों को क्या लगता है, क्या राष्ट्रीय जनता दल समाप्ति की तरफ जा रहा है, अवसान की तरफ जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी का ग्राफ बढ़ रहा है?
देखिए, एनडीए के ग्राफ बढ़ रहा है और ये जो 2024 का उपचुनाव है, ये उपचुनाव जो है आपका सेमीफाइनल, ये तेजस्वी यादव भी माने थे, सबको ही माना था, और तो सेमीफाइनल आप देख लीजिए, और 2025 फाइनल में वो आपका राजद जो है फाइनल होगा।
हम्म, हम्म,
जो 2010 का 22 का रिकॉर्ड था, इस बार अगर जो ग्यारह आ जाए, दस आ जाए तो कोई बहुत बड़ा चीज नहीं होता है।
जी।
लेकिन ये एक बहुत बड़ा राजद के लिए और खासकर लालू प्रसाद जी के लिए खुशी के बात रहा, क्योंकि आने वाला समय में जो झारखंड में रहेंगे तो अब कम से कम जो है वो सुरक्षित रहेंगे। Bihar से साफ हो जाने के बाद जो है वहाँ तो ही उनको तो रहना है, ऐसे भी इस तरह से जो जेल बेल खेल हो रहा है तो उसमें ही वो निश्चित रूप से जो है वहाँ अपना सरकार हो गया तो कुछ थोड़ा सा रिलेबल रहेगा।
हिंदुत्व वाला एजेंडा कितना आप लोगों को फायदा पहुंचाया?
हम लोग का हिंदुत्व का नहीं, हम लोग तो सामाजिक न्याय के लड़ाई है, हम लोग समाजवाद और राष्ट्रवाद पर हम लोग लड़े हैं, ठीक है।
आप समाजवाद की लड़ाई लड़ रहे हैं, उधर भाजपा जो है हिंदुत्व वाला एजेंडा लड़ रही है, डर के मारे आप लोग कुछ नहीं बोलते हैं कि उसका फायदा हो रहा है तो क्यों नहीं सटा लें।
हम लोग, हम लोग नहीं, डर की बात नहीं है, हम लोग कभी भी राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद का मतलब क्या होता है? राष्ट्रवाद में सब कोई आ जाता है, जो राष्ट्र से, भारत से कौन नहीं प्यार करता, हिंदुस्तान से कौन नहीं प्यार करता है।
नहीं राजेश जी, राजेश जी एक, एक राजेश जी एक, एक बात एक बात बताइए आप कि लगातार आप लोग डोमिनेट करते रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी आप लोगों को अपना सीनियर मानती रही है, मानती रही है कि आप ही के कारण वो Bihar की सत्ता में रहती है। अब जब भारतीय जनता पार्टी ऊपर आ रही है, बढ़ रही है, उसके वोट से आप सत्ता में बने हुए हैं, तो क्यों नहीं स्वीकार करते हैं आप लोग कि नहीं भारतीय जनता पार्टी का कद बढ़ रहा है?
हम लोग को किसी में, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, चाहे JDU हो, चाहे वो हम हो या लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पासवान हो या उपेंद्र कुशवाहा जी का लोक मोर्चा, हम लोग सब एक हैं और एक में कोई किसी का कद बड़ा, कोई कद किसी नहीं है, सब एक है। गार्जियन स्वरूप हम लोग का माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी हैं, जो पूरे एनडीए को, और आपको हम पिछला बार भी बोले थे कि हम लोग जो है कि ऐसा नहीं है कि हम लोग ये भाजपा सीट लड़ रही है या हम लड़ रही है या JDU, हम ये करके कि हम लोग जो एनडीए लड़ रही है, सभी पार्टी मिल करके एक होकर के एनडीए होकर के, जिसका परिणाम हुआ कि आज हम लोग जीते।
नीतीश जी जी। जी।
आज चुनाव के पहले आप देखे होंगे कि पूरा एनडीए का एक जगह बैठक हो रहा है माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में, जिसका परिणाम आपको देखने को मिला, एक अच्छा संदेश गया और सब कोई मिल करके हम लोग किए और इसका ये हुआ कि जनता पर असर हुआ, समझाने में सफल हुए और निश्चित रूप से आने वाला 2025 में इस बार जिस तरह से ये परिवारवादी और भ्रष्टाचारी जो लोग हैं, जो बार बार अपना एक जातवाद का जो लहर कर रहे हैं, आने वाला 25 में इन लोगों का सफाया होगा।
जी जी। जी। राजेश जी, अंतिम प्रश्न मेरा है, ये सब कुछ ठीक है, आप जीत गए, आप लोग जश्न भी मना लिए, आप खूब खुशी मनाए, जश्न में आप लोगों से ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी के यहाँ दिखा, हिंदुस्तानी अवाम पार्टी के यहाँ जश्न बहुत ज़्यादा दिखा, इसके बाद जो जश्न दिखा वो लोक जनशक्ति पार्टी के यहाँ दिखा, आप लोग थोड़ा जश्न में पीछे रह गए। लेकिन इन सब के बावजूद लालू प्रसाद के कमजोर होने का आप लोगों को कितना घाटा होगा? क्योंकि लालू प्रसाद के दम पर ही, लालू प्रसाद के डर दिखा करके ही भारतीय जनता पार्टी को अब तक आप लोग शासन में बने रहे हैं और बड़े भाई के रोल में रहे हैं। इस बात से आप इनकार भले कीजिए, लेकिन फैक्ट तो ये नजर आता है।
देखिए, हम लोग जब माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने जब जनता दल जो चक्र छाप था वो छोड़े चौरानवे में, तो उस समय वो उन्होंने खुद जो है लालू यादव के जो उस समय जंगल राज चरम पर था, पूरे भ्रष्टाचार और जिस तरह से गुंडागर्दी पूरे Bihar था, उन्होंने खुद जिस तरह से महात्मा गांधी जी ने लाठी लेकर के निकले थे पूरे अंग्रेजों को हटाने, जहाँ तोप और ये सब चीज चल रहा था, बंदूक का ये था, ठीक उसी टाइप से उन्होंने जंगल राज को खत्म किया।
जी। जी। जी।
आज जो स्थिति है वो सबको साथ देते देते माननीय मुख्यमंत्री जी को मजबूत किए हैं। हम लोग सबको एक साथ होकर के, और Bihar अब किसी भी रूप में इन लोगों को जो लालू जी बोए हैं अब वही वो काट रहे हैं।
हम्म। जी।
और उनका आप देखिए हर जगह का परिवारवाद खत्म हो रहा है, सब जगह, चाहे महाराष्ट्र में आप देख ही रहे हैं, चौटाला सबका परिवार हरियाणा में खत्म हो गया।
जी, जी।
अब यहाँ से Bihar से भी लालू परिवार का जो है खात्मा है राजनीतिक रूप से, ठीक है।
पंद्रह साल जंगल राज रहा, इस बात को आप लोग मानते हैं, उसका प्रचार खूब करते हैं, उसी के दम पर आप लोग सत्ता में भी आए, यह बात भी आप लोग स्वीकार करते हैं। दस साल के बाद 2015 में अ, कहीं ना कहीं जंगल राज समाप्त हो गया था, लालू प्रसाद बहुत साफ सुथरा हो गए थे, सारे आरोप से बरी हो गए थे, इसलिए आप लोगों ने उनके साथ जाने का मन बनाया था।
देखिए, साथ जाने के नीतीश जी जहाँ है वहाँ तो है ही है। ये हुआ कि वो अपनी गलती को सुधार लिए होंगे, लेकिन जो कहा जाता है कि वो सुधारने के तो बात ही नहीं था, तो फिर हम लोग छोड़े, फिर किसी भी तरह से किए।
हम्म, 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 हम्म,
लेकिन जो स्थिति परिस्थिति बना कि वो जो बालू माफिया, शिक्षा माफिया Bihar में जिस तरह से गुंडागर्दी उनके समय में बढ़ने लगा, उनके मंत्री सब जिस तरह से कमीशन का धंधा शुरू कर दिए थे, उसको देखते हुए कि, कि नहीं अब ये लोग सुधरने का चांस नहीं है, तो हम लोग छोड़ दिए, छोड़ दिए, ठीक है।
हम्म, हम्म। इसलिए सत्रह में आप लोग छोड़ दिए उनको। हम्म, हम्म,
अब ये स्थिति है कि आज देख लीजिए माननीय मुख्यमंत्री के ही बदौलत ये दो दो बार उप मुख्यमंत्री रहे।
हम्म, हम्म,
आज ग्राफ उन लोगों का बढ़ा, कहाँ वो लोग बाईस से आप ही बता रहे बाईस था और कहाँ एक ही बार पचहत्तर छिहत्तर पहुंच गए आपका 2015 में।
जी, जी,
तो वो अगर उस समय राजद अस्तित्व हीन हो गया था, बचाने का वही अस्तित्व था, ये तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने उनको बल दिया जो आज पार्टी राजद अस्तित्व में है,
जी। मतलब फिर थोड़ा सा जंगल राज को ले आया जाए, ये फिर हमको मौका मिले।
ठीक है। नहीं तो हम जंगल राज के लिए थोड़े, अरे देखिए ये बार बार करने के, लेकिन मुख्यमंत्री जी का रहते हुए यहाँ न कोई जंगल राज रह सकता है, न कोई अगर कोई भ्रष्टाचार रह सकता है, वो कितना कुछ किसको?
2022 में क्यों आए थे, किस कारण से आए थे? 2022 में तो आप लोगों ने कहा था कि भाजपा आप लोगों को बर्बाद कर देगी, आपका पार्टी तोड़ लेगी, आपका कुर्सी छीन लेगी,
देखिए तो देखिए कुछ आपस में इस तरह से हुआ था, जो भी स्थिति परिस्थिति बना था, लेकिन ये था कि तेजस्वी यादव का ये लगा कि हम लोगों का ये अब तेजस्वी यादव आए हैं, लालू यादव का जो स्थिति था वो खत्म को अब लालू तेजस्वी में लगा कि ये युवा है, कुछ नया सोच के साथ काम करेंगे, लेकिन वो पिताजी के ही पद चिन्हों पर चलते हुए भ्रष्टाचार, बालू माफियाओं का संरक्षण, शिक्षा माफियाओं का संरक्षण, अपराध करो और पैसा का जो है जो मोह माया जो हुआ, तो देखेंगे अरे तो पिताजी से भी दो बीस साबित हो रहा है, तो इसके चलते उनको छोड़ना पड़ा।
क्या राज खत्म हो गया है, सुधर गए हैं। जी जी। हम्म हम्म। राजेश जी राजेश जी, अगर कोई भ्रष्टाचार करता है तो उसके लिए सजा है, कानून है। आप लोगों ने किसी को भी कानून कानूनी पचड़े में क्यों नहीं डाला? क्यों नहीं कानून को कहा कि देखिए भाई ये तेजस्वी यादव भ्रष्टाचार कर रहे हैं, इनको कानून कानूनी
तो पड़े हुए हैं अब उस परिवार में।
कहा सरकार ने तो कोई केस नहीं किया है।
अरे अभी अभी तेजस्वी यादव बेल पर है, अभी पूरा परिवार बेल पर है, और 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 एक आदमी जो बचा हुआ था उस परिवार में, सिर्फ एक आदमी बचा हुआ था, वो है तेज प्रताप जी, वो भी अब कोर्ट के चक्कर लगाना शुरू कर दिए हैं।
ये मामला इधर का तो नहीं ना है,
तो आज न तो कल तो जाएंगे ही।
तो ये 2022 से 2024 के बीच का भ्रष्टाचार नहीं ना है।
बाबा ये आप आप न्याय, ये एकदम न्याय प्रक्रिया है, ये जो किए हुए हैं खुद अपने गड्ढे में जा रहे हैं लोग, और न्याय कितना देर ये लगेंगे, फिर चिल्लाएंगे कि हमको राजनीतिक समीकरण के चलते हमको फंसाया जा रहा है, ये हथकंडा अपनाते हैं, लेकिन Bihar की जनता जान रही है।
2022 से 2024 के बीच में आप लोगों ने कोई आरोप नहीं लगाया। जी, इस चुनाव का 2025 के चुनाव में कितना असर पड़ेगा और कितना ज्यादा आप लोग आसान्वित हैं कि ये पांचों एक साथ एनडीए में रहेंगे और इसी के बदौलत आप अगले चुनाव में 2020 का आंकड़ा जो दिए हैं वो पूरा करेंगे।
निश्चित रूप से बाबा, निश्चित रूप से ये है कि 2025 में ये जो सेमीफाइनल है, 2025 का फाइनल है, इसका बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा, बहुत ज्यादा असर पड़ेगा। निश्चित रूप से जो है हम लोग 2025 जो है 225 जो हम लोग का नारा है, 225 जीतेंगे।
जी।
और इस जो जो इंडिया गठबंधन भ्रष्टाचारी गठबंधन है, इन लोगों का सफाया श्योर है। और हम लोग एक होकर के चट्टानी एकता के साथ एनडीए गठबंधन 2025 में फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में हम लोग जीत हासिल करेंगे।
जी, और जरूरत पड़ी तो फिर तेजस्वी यादव से सपोर्ट लिया जा सकता है।
तेजस्वी यादव अब बचबे नहीं करेंगे तो वो, वो आगे क्या पीछे का सवाल नहीं हुआ। अब तो जो उनका अब वो झारखंडे संभालें, अब झारखंडे संभालेंगे बाबा।
कोई रास्ता नहीं है, कोई रास्ता नहीं है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। आप बड़ी बेबाकी से अपनी बात को रखते हैं। राजेश जी ने से हमने कोशिश किया कि वो सभी बातें पूछ लें, कुछ तल क्वेश्चन भी थे, आप जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि आपको कैसा लगा ये हमारा जो हॉट टॉक है। और इसके बाद अगर आपके मन में कोई सवाल हो, किसी तरह का कोई प्रश्न हो, तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगली बैठक जब होगी हमारी, अगली बार जब मिलेंगे और हॉट टॉक होगी, तो निश्चित रूप से हम सवालों के आपके जवाब इनसे जानेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
आपके सपनों को हमने सजाया है। ई होम्स पैनोरमा को हमने बनाया है।
ई होम्स मेरा एक सपना था जिस पे मैं पिछले चार साल से काम कर रहा था।
हमने जो बनाया है वो सबने है माना। ई होम्स पैनोरमा में हो आपका भी आशियाना।
और फाइनली हमने 2021 में इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया। बहुत लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं कि पूर्णिया जैसे शहर में, Bihar के, एक तो Bihar की बात करें, उसमें भी पूर्णिया जैसे छोटे जगह में इस तरह का लाइफस्टाइल देना, ये सुन के हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है। ई होम्स में हमने कुछ और भी किया है, जैसे हम जिस जगह में रह रहे हैं हमारे फैमिली सिक्योर हो, उनको सिक्योरिटी का ध्यान में रखा है।
आपकी सुविधा और सुरक्षा आपके लिए खास है। ये आपका विश्वास है।
इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सेवन लेयर सिक्योरिटी का हमने इस्तेमाल किया है। लश ग्रीन कैंपस को बनाया है। यदि हमारा बाउंड्री वाल है तो वो वर्टिकल गार्डन है। ये जितनी भी फैसिलिटी होता है एक इंटरनेशनल टाउनशिप में ई होम्स है, ये हम लोग विश्वास नहीं कर पा रहे हैं। जो भी हमारे मित्र दोस्त या जो भी हमारे बाहर के बाहर आते हैं तो हम लोगों को बहुत अच्छा सुनने को मिलता है और बहुत अच्छा क्रेडिट मिल रहा है। वो सारा हमने सिर्फ एक बिल्डिंग नहीं बनाया, हमने एक बहुत अच्छा लाइफस्टाइल दिया ई होम्स में और मेरा एक सपना था जिसको मैं आज फुलफिल होते हुए देख पा रहा हूँ।
ये आपका आवास है। ई होम्स पैनोरमा में अब आपका निवास है। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.
Panorama group, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero.